नमस्कार, NewsClick में स्वागत है। टाइम्स ऑफ इंडिया के एसोसिएट एडिटर शंकर रघुरमन हमारे बीच में हैं। उनसे हम हरियाणा और महाराष्ट्र में हाल ही में हुए चुनाव के ऊपर चर्चा करेंगे। हेलो शंकर। शंकर जी, ये बताइए, जो महाराष्ट्र और हरियाणा में भी हाल ही में जो विधानसभा के चुनाव हुए हैं उसके जो नतीजे आए हैं, कहीं ना कहीं ये लग रहा था कि उपचुनाव के अंदर जो भाजपा की हार हुई थी उससे लग रहा था कि वो पीछे की तरफ जाएगी, लेकिन हाल ही में हुए जो चुनाव के नतीजे हैं और उसमें जो भाजपा ने जीत दर्ज की है, उससे ये लग रहा है कि भाजपा दोबारा से लोकसभा चुनाव के दौरान जो उसका जो उभार आया था उसके वापस उभार की तरफ पहुंच गई। और इससे पूरे देश के अंदर क्या संकेत मिलता है?
देखिए, पहली बात तो ये है कि उपचुनाव और आम चुनाव में बहुत फ़र्क होता है। उपचुनाव में कहीं ना कहीं मतदाता का ये मन बन जाता है कि उपचुनाव से सरकार तो नहीं बदलने वाली, तो जो सरकार बनी हुई है उसको और मजबूत बनाया जाए, उसको कमज़ोर करने से कोई फ़ायदा नहीं। तो इसलिए उपचुनाव में आमतौर पे ये देखा गया है कि जो सरकार में जो पार्टी बनी हुई है उसको फ़ायदा रहता है। तो जहाँ जहाँ उपचुनाव हुए ये ट्रेंड मोर और लेस बरकरार रहा। एक नतीजा भाजपा के खिलाफ भी गया, एक राजस्थान में भी गया, लेकिन आम तौर पे उपचुनाव को बहुत ज़्यादा तूल नहीं देनी चाहिए, उससे बहुत ज़्यादा संकेत नहीं मिलते हैं कि राजनीतिक स्थिति कैसी है।
राजस्थान में,
रही बात महाराष्ट्र और हरियाणा की, तो इससे अब ये बिल्कुल स्पष्ट हो गया है कि जो मौजूदा कांग्रेस या कांग्रेस के गठबंधन वाले सरकार थे, उनके खिलाफ जनता का आक्रोश अभी भी बना हुआ है। और उसी का नतीजा था जो लोकसभा में हमने देखा कि जिस तरीके से, जिस बहुमत के साथ भाजपा सरकार में आई है, वो मतलब लोग मोदी लहर की बात करते हैं, मोदी के अपने करिश्मे की बात करते हैं, वो वो सब है, ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल बेमतलब है। लेकिन साथ में मेरे ख्याल से सबसे बड़ा जो मुद्दा रहा है वो ये है कि कांग्रेस के खिलाफ एक आक्रोश है जनता के बीच, वो इन दोनों चुनाव में भी देखा गया। अब इसका संकेत क्या जाता है देश की राजनीति में, तो कहीं ना कहीं लोगों को ये तो लगेगा कि भाजपा अभी आ, मतलब एक उभरती हुई शक्ति है और कांग्रेस कहीं ना कहीं घटती हुई ढलती हुई शक्ति है। ये बात फ़िलहाल के लिए कंफर्म हो जाता है। और भाजपा के लिए ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है, क्योंकि ना तो महाराष्ट्र में ना हरियाणा में पहले कभी इन्होंने अपने दम पे सरकार बनाई थी।
महाराष्ट्र में तो अब भी अपने दम पे बनाने की हालत में नहीं है, लेकिन ये तय है कि जो भी सरकार बनेगी उसका नेतृत्व भाजपा के हाथ में ही रहेगा। तो ये ज़ाहिर है भाजपा के लिए ये बहुत अच्छा संकेत है।
लेकिन अमित शाह ने एक अभी बयान दिया है कि अभी क्षेत्रीय जो पार्टियाँ हैं उनका दिन खत्म हो गए हैं, तो कांग्रेस खत्म हो रही है, क्षेत्रीय पार्टियाँ भी उनके हिसाब से खत्म हो रही है, तो क्या ये भाजपाकरण हो रहा है पूरे देश का, या इसके खिलाफ कोई प्रतिरोध उभरेगा या नहीं उभरेगा?
देखिए, ये ये जो आज अमित शाह कह रहे हैं कि क्षेत्रीय पार्टी ख़त्म हो रही है, ये आज से नहीं, ये कम से कम दो दशक से कांग्रेस और भाजपा बदल बदल के कहती रही हैं, क्योंकि उनकी अपनी मंशा ये है कि राजनीति ऐसी हो जाए जिसमें सीधे सीधे कांग्रेस और भाजपा का टक्कर हो, दो पार्टी का सिस्टम हो। लेकिन हकीकत ये है कि हो ठीक उल्टा रहा है। अगर आप लॉन्ग टर्म में देखें तो क्षेत्रीय शक्तियाँ जो हैं वो दरअसल और ताकतवर होती जा रही हैं। ये हाल के जो चुनाव हुए लोकसभा के, उसमें भी आपने देखा कि अगर कहीं मोदी लहर को रोका गया तो वो सिर्फ क्षेत्रीय पार्टी थे, चाहे वो तमिलनाडु में एडीएमके रहा हो, उड़ीसा में बीजू जनता दल रहा हो, या बंगाल में तृणमूल कांग्रेस रहा हो, क्षेत्रीय पार्टियों ने ही उनको रोका है जहाँ भी रोका है।
बीजू जनता दल।
और मुझे नहीं लगता कि ऐसी कोई स्थिति बनी है जिससे हमें ये लगे कि ख़त्म हो रहे हैं क्षेत्रीय पार्टी, ऐसा मुझे नहीं लगता। ये हो सकता है कि एक क्षेत्रीय पार्टी कमज़ोर हो जाए, उसकी जगह कोई और ताकतवर बन जाए, लेकिन कुल मिला के अगर आप क्षेत्रीय पार्टियों को देखें, मुझे नहीं लगता कि उनके स्ट्रेंथ में कोई कमी आ रही है।
मनमोहन सरकार और मोदी सरकार की नीतियों में कोई फर्क नहीं। फिर मनमोहन सिंह के मुकाबले क्या मोदी को हम बोलेंगे अच्छा सेल्समैन है, उसकी वजह से उनकी राजनीति में ज़्यादा उभार आ रहा है या उनको ज़्यादा सीटें मिल रही हैं, इसका क्या कारण है?
ये बात सही है कि उनके आर्थिक पॉलिसीज़ में कोई ख़ास अंतर नहीं, कोई ख़ास अंतर नहीं, क्या मैं कहूँगा दरअसल कोई अंतर है ही नहीं। दोनों ही नियो लिबरल पॉलिसीज़ को मानते हैं, दोनों उसी पे अमल कर रहे हैं। फ़र्क ये है कि एक ने इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन का प्रॉमिस किया, दूसरे ने 10 साल में ये साबित कर दिया कि वो इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर पाया। तो नियो लिबरल पॉलिसी से आम तौर पे जनता का बुरा ही होता, भला नहीं होता। लेकिन जो बिजनेस तबका है, जो ट्रेडिंग कम्युनिटी है या इंडस्ट्रियलिस्ट लोग हैं, उन उन्हें ऐसा लगता है कि उनको फ़ायदा होगा इस चीज़ से। तो जाहिर है कि वो ये चाहेंगे कि ये नीतियाँ जो हैं वो और एग्रेसिवली पुश की जाएं। तो मोदी का जो अपील है वो इस बात पे निर्धारित है कि गुजरात में उसने ये सब कर दिखाया, इसलिए इस वक्त वो अपील उसका बना हुआ है एक पर्टिकुलर तबके में, उन तबकों में जिनको नियो लिबरल पॉलिसी से फ़ायदा हुआ। उसमें मिडिल क्लास का भी एक हिस्सा शामिल है, क्योंकि मिडिल क्लास के अपने एस्पिरेशंस होते हैं, तमन्नाएं होती हैं कि हमारी आमदनी बढ़े, हमारा लिविंग स्टैंडर्ड बढ़े, और ज़ाहिर है कि एक तबके का तो बड़ा ही है इस पिछले बीस सालों में तो उसे इस प्रोसेस से बड़ी उम्मीद रहती है। तो वो तबका अभी मोदी के पीछे बड़े लगन से लगा हुआ है।
एक और बयान आया अमित शाह का, उसमें उन्होंने कहा कि अगला हमारा टारगेट बंगाल और बिहार का है। जो राजनीतिक आपके जो अनुमान है उसके हिसाब से क्या लगता है कि भाजपा बंगाल और बिहार के अंदर अपनी दखल इसी तरह इसी स्पीड से बना पाएगी या नहीं बना पाएगी?
देखिए, ये कहना तो बड़ा मुश्किल है कि इस स्पीड से बनाना उनके लिए शायद दोनों ही राज्यों में थोड़ा मुश्किल रहे। बिहार में खासकर, बिहार में जैसे हमने उपचुनाव में भी देखा अभी कि ये जो गठबंधन बना है फ़िलहाल, जनता दल यूनाइटेड, राष्ट्रीय जनता दल और कांग्रेस का, वो काफ़ी मजबूत गठबंधन है। उसके खिलाफ भाजपा के लिए अकेले या रामविलास पासवान के साथ मिलके बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देना इतना आसान नहीं रहेगा। वहाँ उस तरीके का वैक्यूम जिसे कहते हैं अंग्रेजी में, वैसा नहीं बना है अभी जो हरियाणा या महाराष्ट्र में।
दूसरे राज्यों में था।
तो इसलिए ऐसा लगता नहीं है कि बिहार में इतनी आसानी से भाजपा अपना वर्चस्व कायम कर पाएगा। रही बात बंगाल की, तो बंगाल में ये बात सही है कि भाजपा ने हाल में अपने आप को एक उभरती हुई शक्ति के रूप में पेश किया है और काफ़ी काफ़ी कामयाबी के साथ किया है। लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि इन सब के बावजूद वो लोकसभा चुनाव में जिसमें कि मोदी लहर माना जा रहा था, उसमें उनको दो सीट मिले हैं बंगाल में, बयालीस में से। और उसके बाद जो उपचुनाव हुए हैं उनमें उन्हीं सीटों पे भाजपा ने अच्छा प्रदर्शन किया है जिन पे वो लोकसभा चुनाव के दौरान भी किया था। तो इसलिए इतना आसान नहीं होगा बंगाल या बिहार में वो परफॉर्मेंस दिखाना जो अभी महाराष्ट्र या हरियाणा में दिखाएगी। और ये भी ये भी बात हमें नहीं भूलनी चाहिए कि ये चुनाव मोदी सरकार के बनने के चार पाँच महीने के अंदर अंदर हो गए। तो इस वक्त मोदी सरकार के प्रति जो जनता की आशा है, उम्मीद है, वो बनी हुई है। लेकिन जैसे जैसे वक्त बीतता जाएगा तो वो उम्मीद पे नहीं, एक्चुअल परफॉर्मेंस पे जनता उसको तोलेगी कि किस हद तक आपने जो आपने वादे किए थे उसको आप किस हद तक अमल में ला पाए हैं।
तो लेगी।
तो इसलिए मुझे लगता है कि इतना आसान नहीं होगा भाजपा के लिए जितना अमित शाह भी सोच रहे हैं।
मेरा आखिरी सवाल है कि चूँकि एक कारण ये भी है कि भाजपा जिस तरह से चुनाव जीत रही है लगातार, कि राष्ट्रीय स्तर पर कोई विकल्प नहीं है उनके सामने, कांग्रेस के अलावा कोई बड़ी पार्टी नहीं है जो विकल्प तैयार कर सके, तो क्या ये क्षेत्रीय पार्टियाँ ऐसा लगता है कि कोई बड़ा क्रेडिबल विकल्प जो है वो तैयार कर पाएंगी भाजपा के खिलाफ आने वाले दिनों में 2019 तक या उससे पहले?
जी। अभी तक जहाँ पे चुनाव हुए हैं महाराष्ट्र और हरियाणा, दोनों ही जगह या तो कांग्रेस सरकार खुद चला रही थी या कांग्रेस नेतृत्व में थी। तो इसलिए अभी तक के ये जो नतीजे हम देख रहे हैं, ये कांग्रेस वर्सेस बीजेपी के नतीजे देख रहे हैं दरअसल। और बिहार बंगाल में वहीं पे वो फ़र्क आ जाता है कि वहाँ पे भाजपा वर्सेस कांग्रेस नहीं है, तो वहाँ पे टक्कर होगा भाजपा और क्षेत्रीय पार्टियों का। और जैसा कि हमने लोकसभा चुनाव में भी देखा कि जहाँ क्षेत्रीय पार्टियों के खिलाफ टक्कर रहा, वहाँ कई जगह भाजपा अच्छा नहीं कर पाई, और ख़ासकर उन राज्यों में जहाँ पे क्षेत्रीय पार्टियों का बल ऑलरेडी बना हुआ है और भाजपा का कोई एग्जिस्टिंग बेस नहीं है। तो बंगाल भी उस कैटेगरी में आ जाता है। बिहार अलग है क्योंकि बिहार में ऐसा नहीं है कि भाजपा का कोई अस्तित्व ना हो, बहुत सालों से भाजपा का अस्तित्व रहा है, लेकिन फिर भी क्षेत्रीय पार्टियों का भी बहुत अच्छा खासा वहाँ पे स्ट्रेंथ है। इसलिए मुझे लगता है कि ये इन दोनों ही राज्यों में, और सिर्फ इन दोनों राज्यों में नहीं, जैसे तमिलनाडु भी भाजपा के टारगेट पे है, इन सभी जगहों में मुझे लगता है वो भाजपा को ये दिक्कतें आएंगी उसके सामने, क्योंकि वहाँ पे टक्कर कांग्रेस के साथ नहीं है, वहाँ पे टक्कर क्षेत्रीय पार्टियों के साथ है। और ये इन सभी राज्यों में, चाहे वो उड़ीसा हो, तमिलनाडु हो, बंगाल हो, बिहार हो, वहाँ की सरकारें इतनी बदनाम नहीं हुई हैं जितना कि हरियाणा में या महाराष्ट्र में थी।
उत्तर प्रदेश?
उत्तर प्रदेश में ये तो तय है कि वहाँ जो फ़िलहाल अखिलेश यादव की सरकार चल रही है, उसने जो वादे किए थे, जिसके बल पे वो चुनाव जीत के आए थे, उस पे वो खरे नहीं उतरे हैं, ये तो तय है। और ये बात भी तय है कि कांग्रेस वहाँ पे तकरीबन ख़त्म सी हो गई है। बसपा भी इस वक्त ऐसा लगता है कि उसकी शक्ति कुछ कम होती जा रही है। तो फिर अगर ऐसा रहा तो टक्कर सीधे सीधे समाजवादी पार्टी और भाजपा के आमने सामने का होगा। ऐसे में सरकार के खिलाफ का जो आक्रोश है उससे भाजपा को फ़ायदा होगा। जाहिर है कि भाजपा की ये कोशिश भी रही है वहाँ पे, खासकर उत्तर प्रदेश में, कि सांप्रदायिक तनाव को बढ़ावा दिया जाए। कोई लव जिहाद का कैंपेन चला है, मुजफ्फरनगर में दंगे हुए, कई जगह और भी छोटे छोटे दंगे होते हैं, सहारनपुर में कई जगह हुए, और हर जगह भाजपा के नेताओं ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया उसको, उस टेंशन को बढ़ाने में। तो इन सब फैक्टर्स की वजह से भाजपा यही उम्मीद कर रही होगी कि उसका प्रदर्शन उत्तर प्रदेश में बहुत अच्छा रहेगा। और ये तो जाहिर है कि पिछले जो विधानसभा चुनाव हुए थे उससे उनका पोजीशन बेटर ही होगा। क्या वो लोकसभा के प्रदर्शन को दोहरा पाएंगे, ये कहना मुश्किल है, क्योंकि हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि लोकसभा में एक फैक्टर ये भी था कि मोदी की सरकार बनवाई है, उत्तर प्रदेश के चुनाव में मोदी की सरकार नहीं बनेगी, इसलिए वो मोदी फैक्टर उस हद तक नहीं काम कर पाएगा जिस हद तक वो लोकसभा चुनाव में कर रहा था।
हाँ।
लेकिन सबसे बड़ा फैक्टर मेरे ख्याल से ये होगा कि मायावती अपने पार्टी को फिलहाल जो बिल्कुल ही कमज़ोर स्थिति में लग रही है वहाँ से उभार पाती है या नहीं। अभी तीन साल का वक्त बाकी है, 2017 में वहाँ के विधानसभा चुनाव। राजनीति में तीन साल बहुत लंबा अरसा होता है, उसमें बहुत कुछ बदल सकता है। आज से तीन साल पहले अगर मैं आपको कहता कि भाज भाजपा हरियाणा और महाराष्ट्र में सरकार बनाएगी तो आप मुझ पर हंसते।
मोदी प्रधान।
तो इसलिए तीन साल बाद बहुत ज़्यादा कुछ कॉन्फिडेंस के साथ कोई भी कुछ नहीं कह सकता।